हेलो दोस्तों मार्दिन सिंगराजबत आज आपको एंटेनेट दिसम्बर 2019 का किस तरह फॉर्म फिल करें क्या क्या परिच्छा पेड़न है जैसा कि आप सभी लोग जानते कि 9 सितंबर आज 9 सितंबर आज से ऑनलाइन फॉर्म फिल करना शुरू हो गया है इस बार फॉर्म पेटर्ण था जो पिछली बार का उसका चैंज करते हुए नया पैटर्ण दिया है तो मैं सारा पैटर्ण बताऊंगा किस तरह रहा है तो जिन लोगों नहीं तो मेरे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब निकिए वो सब्सक्राइब कर लें तो वीडियो ला वेफसाइट पर जाएंगे जैसा ही एंटीनेट की वेफसाइट पर तो आप फॉर्म करते समय इस तरह का खुलेगा देगे सबसे पहले आप लोगों को केंडिडेट नेम बनना पड़ेगा मदर नेम बनना पड़ेगा आडेंटिव टाइप होगी तो आप लोगों की इन मै पासपोर्ट क्वालिफिएशन एडमिट कार्ड फोटो कोई भी क्वालिफ एग्जामनेशन कर रखा उसका एडमिट कार्ड बिद फोटोग्राफ के साथ और आपका वोटर आइडी भी चलेगा रासन कार्ड जिसमें आपकी फोटो होनी चाहिए बैंक पास्पुक बिद फ पास्पुक बिद फोटोग्राफ जो भी अधर अन्ग गवर्मेंट अडिफिकेशन होगी वह भी चलेगी तो इस तरह से आप लोगों को यह अडिटिफिकेशन के लिए देनी हैं फिर उसके बाद आप लोग पिर उसके बाद आप लोग आप लोग आडिफिकेशन नंबर बरेंगे जैसे आधर का डिफिकेशन का नंबर पास्पुक कन एकाउंट नंबर इस तरह से उसके बाद आप फादर नेम भरेंगे डेट आप लोगों की उसके बाद जेंडर सेलेक्ट करेंगे इसी तरह आप लोगों का कॉंटेक्ट एड्रस रहेगा जो भी रहेगा नाम क्या था आपको फैबरेट बुक कौन सी तरह के पांच सवाल लेते हैं और उसी सवाल का आपको सिकॉर्टी अंसर डालना पड़ता और कन्फरमेशन करते हुए आप लोग जैसे ही आप कैप्चर कोड भरेंगे कैप्चर कोड भरेंगे तो आप लोगों का आप लोगों का रजिस्टेशन हो जाएगा और इसके लिए आप इसके बाद आपका एक आपशन आएगा कि आपकी जो डिटेल हैं वो सही भरी नहीं है उसके बाद आप लोग फाइनल सम्मिट कर देंगे तो जो डिटेल हैं वो आ आपको देखिए उसके बाद आपको क्या करना है उसके बाद जब आपका रिश्टेशन हो जाएगा तो यह वालब फॉर्म फिल कर आएगा आपका यह जिसमें आप लोगों को रश्टेशन यहां पर मिल जाएगा देखिए यू हैव कंपलीट एशेशन फॉर्म प्लीज नोट डाउं ता अप्लीकेशन नमबर इसके निचे एप्लीकेशन नमबर दिया है सिकॉर्टी रिजन से आप लोगों को मैं दिखा नहीं रहा हूँ तो चलिए उसके बाद एश्टेशन फॉर्म कंपलीट हो जाएगा ग्रीन हो लोगों को बता रहा हूं देट आप लोग पहली बढ़ चुके हैं नेशनल इंडिया बरेंगे आप लोग कैटागरी में आप जनल ओवी सी डव्लू एस जनल या एस्टी एस्टी जो भी होंगा आप कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे उसके बाद आपको पी डवलू टी जिसमें 40 सब्सक्राइब करेंगे उसके बाद देखिए आप एप लाइफ और नेट दोनों के लिए तो आप लोगों का यह कॉलम मिलेगा दो कॉलम मिलेंगे तो जो लोग नेट वो देंगे जो आपके एज लिमिट तीस से उपर हैं और जिनका जे आरफ नहीं निकला है वो वो आप आपके जो जिनका ज आरफ निकला जो तीस से नीचे है जो जर्णल और आप का आरेचछरंड के साफसे जो भी फॉलो होता है उस इसाफ से टो वह बहुत नेट जा रफ एनड डौनों फिल करेंगे तो नेक्स दैटें नेक्स्ट आप लोग देखते हैं दो क्या बरेंगे है आप चोईस एक्जाम सिटी तो अगर आप उत्तर प्रदेश मत प्रदेश जो भी आपके जितने भी जिले आपको स्लेक्ट करने को कहें और आप लोग जिस प्रदेश में रहते हैं उसे साफसे सेलेक्ट कर सकते हैं इस बार यह नया दिया है देखो आप लोगों को लगता पि कोई भी एक्जाम सेंटर्स कर सकता है पिर जदी माल लीजिए कोई मत्पृदेश का है माल लीजिए वो कभी-कभी उत्तर प्रदेश आता है तो असे साफसे आप MP सेलेक्ट कर सकते हैं या कोई भी जो सहल्जी थियो और चारो यह पिर देश उत्तर प्रदेश महाराज्ज और उसी साफ से चारों तो आप कोई भी मन से चूस कर सकते हैं चौई से आपके उपर निर्वर हैं तो चलिए आप सेलेक्ट करने के बाद क्या करें देखिए जैसा कि हरवार अलग हरवार एक साथ आता इस पर अलग आया है तो जिस परकार से आप लोग जैसा पीजी मांगा जाता है विद्ही पीजी में पास अपेरिंग साथ शेक्राइबाएग ऑपके बाद क recipe क्या होगा ख़ो फूम कोουςिशज आपके बाद आपका बोड़ य्वर्श टी आएगा कոण सी उनिवरस्टी से क्या अपने फिर ़ियर ओपास नियृट जह सब पर आपको मार्च डिटेल आएगा आपके टोटल मांक्ष एंड परसेंटेज इस तरह सेलेक्ट करके भरेंगे तो आफसन आएगा उसके बाद आपका पर आपको की सेलेक्ट करके यह है और देखिए एमफिल के लिए लिए कोई आपको फिर्श आपके लिए यह करता है यह नो और कोई भी पीह दी के लिए लिए दूसरा कोल्म इस तरह से तो इस तरह से आप सम्मिट करेंगे सम्मिट करने के बाद आपको पूरी डेटेल खुलकर आ जाएगी आपको अगर एडिट कुछ गलत भर गया तो आप एडिट कर सकते हैं इसके बाद अगर गलत नहीं बहुत तो फाइनल सम्मिट कर दीजिए और नेक्ट जब आपका फाइ इने चलागाएंगे उसके बाद आपसे बचाए नास सब्सक्राइब कर लोगों का फीस के लिए तो यो छिन लोग टेंच किलियर से अगर लोग देख सकते हैं की है तो वहांसार आपको फीस कर आजा तो चलिए आज के लिए इतना ही और आप लोग जो भी आपके क्वेरीज से उसको कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिए मैं आप लोगो एक डेटल आप लोगों के माद बताऊंगा क्या क्या चीज तो आप लोग इस तरह से फॉर्म फिल कर सकते हैं थैंकि यू अल दा वेस्ट